हेलो दोस्तों, तो मेरा नाम है सुमित और मैं आपका हार्दिक हार्दिक स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे chiral centre को, और आप मेरे इस वीडियो को कर दीजिए वायरल, क्योंकि पढ़ेंगे आज हम कायरल। तो दोस्तों सबसे पहला एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए दोस्तों, अगर हम डेफिनेशन की बात करें तो डेफिनेशन यहाँ पर chiral centre की क्या होती है कि it must be sp3 hybridized. Hybridization क्या होना चाहिए? sp3। और यहाँ पर अरेंजमेंट जो है, अरेंजमेंट जो है किसी एक एटम के अराउंड वो होना चाहिए Tetrahedral. ओके दोस्तों, तो sp3 का मतलब आप जानते ही हैं कि यहाँ पर Tetrahedral अरेंजमेंट होगा। तो देखिए इस एग्जाम्पल को, देखिए ये रहा एक सेंटर, और इस सेंटर को ऑब्वियसली हम जानते हैं यहाँ पर कार्बन एटम है। ओके, तो इस कार्बन एटम के अराउंड देखिए कौन-कौन से ग्रुप्स हैं, हाइड्रोजन है, OH है, क्लोरीन है और ये CH3 है। तो अभी मैंने कहा कि हाइब्रिडाइजेशन sp3 होगी और फोर डिफरेंट ग्रुप्स होना चाहिए। तो इंपॉर्टेंट बात जो आपको याद रखनी है, four different groups, four different groups होना चाहिए। अब ये ग्रुप्स क्या हो सकते हैं, तो ये आपका जैसे यहाँ पर एक सिंगल एटम हाइड्रोजन भी हो सकता है, या फिर मल्टीपल एटम का ग्रुप हो सकता है, जैसे OH हो गया या फिर CH3 हो गया। तो दोस्तों इस तरह से आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। और अगर कोई सेंटर या कोई एटम के अराउंड इस तरह से सारे कंडीशंस फुलफिल हो रहे हों तो हम वहाँ पर उसको chiral centre बोलेंगे और उसको डिनोट कर देंगे हम एस्ट्रिक्स साइन से। ओके दोस्तों, ये इस टाइप से, ये एस्ट्रिक्स साइन है आपका। तो आप समझ जाएँगे कि यहाँ पर ये जो सेंटर है ये क्या है, एक chiral centre है दोस्तों। अब देखिए chiral centre और स्टीरियो सेंटर ये दोनों थोड़ा सा डिफरेंट होता है। Chiral centre हमेशा sp3 hybridized होता है, बट स्टीरियो सेंटर sp3 हो भी सकता है या फिर नहीं भी हो सकता है, है ना। तो उसको तो हम एक अलग वीडियो में डिस्कस करेंगे, बट अभी आपका फोकस रहना चाहिए किस पर, chiral centre पर। अब देखिए किसी भी मॉलिक्यूल में अगर सिर्फ एक chiral centre है, जैसा कि इस मॉलिक्यूल में आप देख सकते हो कि सिर्फ एक ऐसा सेंटर दिख रहा है जो कि कायरल है, तो डेफिनेटली ये मॉलिक्यूल क्या होगा, ऑप्टिकली एक्टिव। क्या होगा, ऑप्टिकली एक्टिव। तो दोस्तों आपको ये कंडीशन समझ लेना चाहिए कि यहाँ पर इंपॉर्टेंस क्या है आपके, अ, chiral centre को आइडेंटिफाई करने का। ओके दोस्तों, तो अब हम देखते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल को।
ठीक है, तो ये जो नेक्स्ट एग्जाम्पल है, यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आ, आप देखेंगे कि यहाँ पर चार ग्रुप्स दिख रहे हैं, ठीक है, और ये आपका क्या डिनोट कर रहा है, ये जो आपका सेंटर है ये ऑब्वियसली एक कार्बन है। तो इस कार्बन से जुड़े हुए चार ग्रुप्स कौन-कौन से हैं, हाइड्रोजन है, CH2OH है, OH है और CHO है। तो अब ये चारों ग्रुप्स क्या डिफरेंट हैं, तो yes these groups are different. और अगर डिफरेंट ग्रुप हैं तो हम फिर एक और कंडीशन चेक करेंगे कि यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन sp3 है। तो आपको याद रखना है जब भी कार्बन आपके चार बॉन्ड बना रहा हो सिंगल, तो हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, sp3। तो यहाँ पर ये आपका डेफिनेटली क्या है, sp3 hybridised carbon है। तो ये जो आपको सेंटर दिख रहा है ये आपका chiral centre हो जाएगा। और दोस्तों इसी के साथ में हम देखते हैं नेक्स्ट एग्जांपल को देखते हैं। अब देखिए, अभी तो हमने कहा फोर डिफरेंट ग्रुप्स, बट अब अगर आपको ये डाउट आ जाए कि क्या यहाँ पर ये जो फोर डिफरेंट ग्रुप्स हैं क्या ये आइसोटोप्स हो सकते हैं, तो आंसर है बच्चों यस। देख सकते हो यहाँ पर ये ड्यूटेरियम है, ये हाइड्रोजन है और ये आपका ट्रिटियम है। तो ये तीनों ही क्या है, आइसोटोप्स हैं, है ना। हाइड्रोजन मतलब protium, deuterium and tritium. Okay, तो यहाँ पर ये तीन डिफरेंट, मतलब सेम एटॉमिक नंबर है बट डिफरेंट मास नंबर है, और ये आपका सी एस थ्री है एक फोर्थ, ठीक है। तो ये सभी को हम डिफरेंटली ट्रीट करते हैं, और जब डिफरेंटली ट्रीट कर रहे हैं तो फोर डिफरेंट ग्रुप्स हो गया यहाँ पर। और डेफिनेटली ये जो सेंटर आपको मिल रहा है ये कैसा है, ये chiral centre है। एंड हेंस ये मॉलिक्यूल कैसा होगा, ऑप्टिकली एक्टिव। कैसा होगा, ऑप्टिकली एक्टिव मॉलिक्यूल होगा। और ऑप्टिकली एक्टिव मॉलिक्यूल्स को हम और क्या बोलते हैं, हम इनको बोलते हैं कायरल मॉलिक्यूल्स। अब देखिए chiral centre एक पर्टिकुलर सेंटर या किसी एक एटम के अराउंड कैसा अरेंजमेंट है उसके बारे में बात कर रहे हैं, बट यहाँ पर वर्ड है कायरल मॉलिक्यूल, तो कंफ्यूज नहीं होना है आपको। ऐसा मॉलिक्यूल, हम जब कायरल मॉलिक्यूल बोल, बोल रहे हैं इसका मतलब हम पूरा मॉलिक्यूल की बात कर रहे हैं। तो ये जो पूरा मॉलिक्यूल है ये कैसा है, ऑप्टिकली एक्टिव है दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट एग्जांपल। ओके, तो ये देख सकते हो एग्जाम्पल। अब देखते हैं यहाँ पर कौन-कौन से ग्रुप्स हैं। तो एक तो आपका मिथाइल ग्रुप है सी एस थ्री, फिर है हाइड्रोजन। अब देखिए यहाँ पर ये क्लोरीन 35 और क्लोरीन 37, तो ये दोनों क्या है, ये दोनों आइसोटोप्स हैं। और जब आइसोटोप्स हैं तो अभी हमने देखा था कि इनको हम डिफरेंट ग्रुप्स मानेंगे। तो क्लोरीन 35 एक अलग ग्रुप है और क्लोरीन 37 हमारे पास में एक डिफरेंट ग्रुप है। तो अगेन ये जो सेंटर है ये क्या होगा? Chiral centre. और क्योंकि मॉलिक्यूल में सिर्फ एक chiral centre है तो इस मॉलिक्यूल को हम बोल देंगे ऑप्टिकली एक्टिव। दोस्तों आपको एक बात और याद रखनी है कि अगर एक से ज्यादा chiral centre हमारे पास में है, एक से ज्यादा अगर chiral centre हमारे पास में है तो मॉलिक्यूल आपका ऑप्टिकली एक्टिव हो भी सकता है या फिर नहीं भी हो सकता है, तो ये याद रखना है। बट अगर एक chiral centre है, जैसा कि इस मॉलिक्यूल में भी देख सकते हो आप, तो डेफिनेटली हम इसको बोल देंगे ऑप्टिकली एक्टिव। और ऑप्टिकली एक्टिव मॉलिक्यूल्स को हम और क्या बोलते हैं? Chiral molecules. अगर ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा तो हम उसको बोल देंगे अकायरल मॉलिक्यूल्स। ओके, तो अभी हम सिर्फ हमारा फोकस chiral centre पर ज़्यादा रखेंगे। तो दोस्तों नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। देखिए ये आपके सल्फर को देखिए आप। अब सल्फर के अराउंड कौन-कौन से ग्रुप्स हैं? एक तो फिनाइल है, दूसरा सी एस थ्री है, ये अब ऑक्सीजन है, ओके, और यहाँ पर एक लोन पेयर है। तो सल्फर के अराउंड फोर डिफरेंट ग्रुप्स हैं। ओके, अब यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन ऑफ सल्फर क्या होगा? तो आपने अगर केमिकल बॉन्डिंग अच्छे से पढ़ा होगा तो आप यहाँ पर इजीली बता देंगे कि सल्फर आपका sp3 hybridised है। ओके दोस्तों, तो अगर यहाँ पर sp3 hybridisation का कंडीशन भी फुलफिल हो रहा है और लोन पेयर को भी हम एक ग्रुप मानेंगे, ओके, तो यहाँ सल्फर के अराउंड फोर डिफरेंट ग्रुप्स हैं और फोर डिफरेंट ग्रुप्स हैं, तो डेफिनेटली ये जो सल्फर है हमारा ये कैसा होगा? ये हमारा होगा कायरल। ओके, तो chiral centre है सल्फर और ये मॉलिक्यूल हो जाएगा ऑप्टिकली एक्टिव। तो दोस्तों नेक्स्ट एग्जांपल को देखते हैं। अब देखिए यहाँ पर ये अमोनिया का मतलब डेरिवेटिव है, ठीक है, तो एन पर पॉजिटिव है, ठीक है दोस्तों। अब ये जो अमोनियम डेरिवेटिव है, यहाँ पर देखते हैं क्या यहाँ फोर डिफरेंट ग्रुप्स हैं, तो एक हाइड्रोजन, मिथाइल, फिनाइल और आपका मिथाइल। ओके, तो ये आपका ऑप्टिक मतलब इस नाइट्रोजन को अगर हम देखें तो ये आपका फोर डिफरेंट ग्रुप्स नहीं रख रहा है। ये जो नाइट्रोजन है इसके पास में फोर डिफरेंट ग्रुप्स नहीं है, क्योंकि देख सकते हो दो मिथाइल यहाँ पर आ गया, सेम ग्रुप आ गया। तो जब सेम ग्रुप आ जाते हैं तो आप इसको chiral centre नहीं बोल सकते हो। ये नाइट्रोजन यहाँ पर chiral centre नहीं है दोस्तों।
अब देखते हैं साइक्लिक कंपाउंड्स। देखिए साइक्लिक कंपाउंड बड़े ही इंटरेस्टिंग होते हैं। अगर आपको Chiral centre पता करना है यहाँ पर तो देखिए ये जो कार्बन है देख सकते हो, ये तो सी एच टू है, ये भी सी एच टू है, ये भी सी एच टू है और ये भी सी एच टू है। ओके दोस्तों, तो हम इनको तो देखेंगे नहीं क्योंकि इन कार्बन के अराउंड तो दो हाइड्रोजन हो गया, मतलब सेम ग्रुप्स, तो इनको चेक नहीं करना है। तो अब से आप जब क्वेश्चंस आएँगे आपको सीधे फोकस किस पर कर देना है, आपके इस टाइप के एटम पर। कौन सा? ये वाला। अब देखिए इसके रिस्पेक्ट में देखते हैं कौन कौन से ग्रुप्स हैं। एक तो है क्लोरीन, एक है ब्रोमीन। अब इसका लिंकेज देखो तो देखिए लेफ्ट रास्ता ये रहा और राइट वाला ये रहा, ठीक है। तो लेफ्ट वाले से जाते हो तो भी सारे अरेंजमेंट सेम मिल रहे हैं और राइट वाला भी सेम मिल रहा है। मतलब ये अगर हम एक ऐसा इमेजिनरी लाइन ड्रॉ करें तो इसके लेफ्ट और राइट साइड कैसा अरेंजमेंट है, सेम। तो ये सेम अरेंजमेंट मतलब हम मानेंगे सेम ग्रुप्स हैं। तो ये जो कार्बन है ये आपका Chiral centre नहीं होगा। ओके दोस्तों, उम्मीद करता हूं ये आपको साइक्लिक कंपाउंड को जो पहला एग्जांपल मैंने बताया, इस एग्जांपल में आपको कोई डाउट नहीं होगा। अब देखते हैं अगले एग्जांपल को। तो अगेन हमारा फोकस अब सीधे सीधे आ जाता है इस कार्बन पर। ओके, कौन कौन से ग्रुप्स हैं यहाँ पर? एक है क्लोरीन, एक है ब्रोमीन, और यहाँ लेफ्ट वाला रास्ता ये रहा, राइट वाला रास्ता ये रहा। तो लेफ्ट वाले रास्ते में जाते हो तो आपको एक डबल बॉन्ड मिल रहा है, पाई बॉन्ड मिल रहा है, ये देख सकते हो ये रहा पाई बॉन्ड। बट राइट वाले में ऐसा पाई बॉन्ड नहीं मिल रहा है। तो इस बार अगर हम एक इमेजिनरी ऐसा एक लाइन ड्रॉ करें तो इसका लेफ्ट और राइट साइड जो है वो डिफरेंट है। तो हम यहाँ पर कह देंगे कि ये कार्बन आपका कैसा है, कायरल। कैसा है, कायरल कार्बन है। अब इस एग्जाम्पल को देखते हैं। तो अगेन देखोगे तो ये लेफ्ट रास्ता और राइट रास्ता ये दोनों क्या है, आइडेंटिकल। तो ये आपका Chiral centre नहीं होगा। ओके दोस्तों, अब अगला एग्जाम्पल देखते हैं। अब देखिए यहाँ पर ये सी एच थ्री है, एच है, ये दोनों डिफरेंट है, बट यहाँ से जाते हो या फिर यहाँ से ये सिमेट्रिक दिख रहा है, तो आप यहाँ पर भी इसको Chiral centre नहीं बोलोगे। ये जो आपका कार्बन है इसको आप Chiral centre नहीं बोलेंगे। अब अगले एग्जाम्पल को देखते हैं। तो देखिए ये वाला जो एग्जाम्पल है इसमें आप ये सी एच थ्री, ये एच और यहाँ पर आपके पास में क्या आ गया, एक डबल बॉन्ड, तो ये आपका एक डिफरेंट ग्रुप कहलाएगा। ओके दोस्तों, सो I hope कि आपको ये Chiral centre का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है।
तो इस वीडियो के लिए इतना ही। आई होप आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो please like, share and subscribe to my channel. और अगर आपको कोई भी डाउट पूछना है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपने क्वेश्चन को लिखना ना भूलें। ओके दोस्तों, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.